Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे आप सब लोग जरूर बताना। तो आज का जो व्लॉग है वो ganpati decoration का होने वाला है। जैसे कि आप लोगों को पता है गणेश चतुर्थी आने वाली है दो दिन के बाद, और मैंने मेरे घर के गणेश जी के लिए जो है डेकोरेशन कर लिया। उनका जो पंडाल था वो मैंने सजा लिया। एक बहुत ही सिंपल सा जो है DIY use किया है मैंने। तो आज का जो व्लॉग है वो DIY special होने वाला है ganpati decoration. अगर आपने अभी तक नहीं की है अपने ganpati की तो ये DIY में भी आपको हेल्प करेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले हमें चाहिए ये प्लास्टिक की पाइप्स, जो कि हार्डवेयर की शॉप से बहुत ही इजीली मिल जाती है, कोई डिफ़िकल्ट नहीं है इनको लाना। और इसके साथ में इनको कनेक्ट करने के लिए ये थ्री पोर्ट वाले जो है कनेक्टर चाहिए होते हैं। इनमें हम एक साइड से दूसरी साइड इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको डिसाइड करना है कि आपको ganpati अपने किस बेंच पे रखना है, किस टेबल पे रखना है। मैं जो है अपने घर के ganpati को हमेशा डाइनिंग टेबल पे रखता रखती हूँ, because वहाँ पे सभी पूजा का सामान जो है आसानी से आ जाता है। तो बस करना ये है कि आपको अपने जो भी टेबल है, चेयर जो जिस पे आप अपने ganpati रखने वाले हो, उसका मेजरमेंट लेना है, कितनी लेंथ है उसकी, कितनी विड्थ है और कितनी हाइट तक अपने जो पंडाल है आपका उस को रखना है। आप चाहो तो आप इसको डायरेक्ट फ्लोर पे भी लगा सकते हो, अगर आप बेंच या टेबल या मेरी तरह डाइनिंग टेबल पे नहीं ganpati बैठा रहे हो तो। उसके बाद आपको मेजरमेंट लेने के बाद आपको इक्वली पार्ट्स में सारे जो है पार्ट काट लेना है। इसको काटना भी आसान है, कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। तो मैंने यहाँ पे अपने डाइनिंग टेबल की जो है साढ़े तीन फुट की लेंथ ली है, तीन फुट की जो है विड्थ ली है और तीन फुट का ही मैंने जो है यहाँ पे हाइट ली है अपनी टेबल के अकॉर्डिंग। ये मैं आपको अपना मेजरमेंट बता रही हूँ तो जिससे आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग सके। और बस इनको इजीली कट कर हो जाती है ये, जैसे मैंने आपको दिखाया। और ये थ्री पोर्ट कनेक्टर की हेल्प से आपको ईजिली बहुत ही आसान तरीके से ये ज्वाइंट हो जाती है। ये मैक्सिमम दस से पंद्रह मिनट का काम है ये इनको कट करना और इनको ज्वाइंट करना, बिल्कुल भी डिफ़िकल्ट कोई काम नहीं है। तो इसी तरीके से आप इसके सारे पार्ट्स को बहुत आसानी से ज्वाइंट कर सकते हो। तो यहाँ पर ये मेरे सारे पार्ट जो है ज्वाइंट हो गए हैं और मेरा एक रेक्टेंगल शेप में एक बॉक्स बन के जो है रेडी हो गया है। मुझे इस बॉक्स पे ही जो है अपनी सारी आगे की डेकोरेशन करनी है। एंड इस पॉइंट पे मैं आप लोगों को आइडिया देना चाहूँगी, अगर आप चाहो तो ये पाइप्स को जो है कलर कर सकते हो। स्प्रे कलर आता है एक गोल्डन एंड येलो कलर का, अगर आप चाहो तो वो कर सकते हो। गोल्डन और येलो दोनों ही फेस्टिव वाइब्स देते हैं कलर, बट मैंने नहीं किया है। मेरे पास बहुत सारा डेकोरेशन का सामान रखा हुआ था तो मैं उसी से जो है ये पाइप्स को जो है कवर करने वाली थी ताकि ये वाइट वाला पार्ट ना दिखे। एंड इसके बाद आपको अपने टेबल पे जो भी आपको कपड़ा बिछाना हो जिससे आपको टेबल को कवर करना है वो आपको बिछा लेना। मैं ये ग्रीन ग्रास लेके आई हूँ जिसको मैं हर साल जो है सिर्फ ganpati में ही यूज़ करने वाली हूँ, बाकी और किसी यूज़ के लिए मैं इसको यूज़ नहीं करूँगी। तो मैं इसके बाद मेरा नेक्स्ट स्टेप है कि मैं जो नीचे के जो मुझे लेग्स दिखाई दे रहे हैं अपने डाइनिंग टेबल के, मुझे उनको कवर करना है ताकि वो दिखने में अच्छा दिखे। तो उसके लिए मैं अपने ये दुपट्टा यूज़ कर रही हूँ। आप चाहो तो कोई बेडशीट है आपके पास या कोई साड़ी है आपके पास या आपने कोई बनवाया हुआ है इस हिसाब से तो वो भी यूज़ कर सकते हो। मेरे ये दुपट्टे हैं, ये जो हमेशा मुझे डेकोरेशन के लिए यूज़ करती हूँ। तो इस तरीके से मैंने देख सकते हो आप, आगे की साइड से मैंने कवर कर दिया है अपने डाइनिंग टेबल को और इसी तरीके से मैं अपने साइड से कवर कर दूंगी। तो आप देख सकते हो ये बहुत ही सुंदर लग रहा है। एंड इसके बाद एंड इसके बाद मैं जो है पीछे की जो है डेकोरेशन करना स्टार्ट करूँगी। तो सबसे पहले पीछे की साइड से करना स्टार्ट करेंगे, मेरे को आगे सबसे लेट लास्ट में करना है और साइड वाला सेकंड पार्ट में करना है। पीछे वाला इसलिए पहले स्टार्ट करना पड़ेगा आपको ताकि जो है पीछे वाला अगर बाद में करोगे, आगे वाला पहले कर लिया तो डिफ़िकल्ट होएगा करने के लिए। तो पीछे के लिए भी मैं जो है अपना एक ये दुपट्टा यूज़ कर रही हूँ। मैं, आप चाहो तो कोई भी डेकोरेशन का यहाँ पे सामान यूज़ कर सकते हो जो भी आपके पास हो। मैं जो भी मेरे पास घर में चीज़ें हैं मैं उन्हीं को यूज़ करने करने की कोशिश कर रही हूँ। मैं ज़्यादा मैं बैक साइड में नहीं डेकोरेशन कर रही हूँ because मेरा ऑलरेडी वॉलपेपर है। अगर आपकी प्लेन वॉल पे आप कर रहे हो तो थोड़ा और ज़्यादा कर सकते हो। तो इस तरीके से मैंने जो है ये अपना एक दुपट्टा लगाया इसको और रेड कलर का, और इसको बीच में से इस तरीके से जो है बांध दिया, तो ये एक शेप में क्रिएट हो गया था। एंड इसके इसके बाद जो दुपट्टे के साइड वाली जो वाइट कलर की जो पाइप थी मुझे उसको कवर करना था। उसके लिए मैंने ये मेरे पास बहुत पुराने ही डेकोरेशन के सामान रखा हुआ था। ये इस तरीके की जो हैंगिंग वॉल हैंगिंग होती है डेकोरेशन की, ये मैं, इनसे मैंने जो वाइट वाला जो पार्ट है उसको कवर कर दिया था ताकि वो वाइट वाला पार्ट दिखे नहीं। एंड इसके बाद ये देखिए मैंने ये इस तरीके से कवर कर दिया था, तो ये मेरी जो वाइट कलर की जो पाइप है वो दिख नहीं रही। एंड इसके बाद मेरे पास ये कुछ इस टाइप के डेकोरेशन का सामान मैं लेके आई थी, तो मैं ये दुपट्टे के दोनों साइड में इस तरीके से इनको हैंग कर दूंगी, तो ये दिखने में ताकि बहुत सुंदर लगेंगे। आपके पास जो भी डेकोरेशन का सामान है आप अपनी मनपसंद से कुछ भी मार्केट में जो भी पसंद आए वो उस टाइप से हैंगिंग, वॉल हैंगिंग टाइप से तो वो यूज़ कर सकते हो। या अगर आप चाहो तो सिर्फ ओनली वहाँ पर बैक साइड में दो दुपट्टे भी लगा के यूज़ कर सकते हो अगर आपको ज़्यादा थोड़ा बजट फ्रेंडली होना है तो। एंड इसके बाद ये वॉल हैंगिंग लगाने के बाद मेरे पास कुछ इस टाइप के रखे हुए थे जो मैंने जन्माष्टमी पे भी यूज़ किए थे, तो ये वाले वॉल हैंगिंग जो डेकोरेशन के थे ये मैं यूज़ करने वाली हूँ इसके साइड में, जो पहले लगाए उनके साइड में मैं यूज़ करने वाली हूँ। तो ये इस तरीके से मैंने इनको यूज़ किया और ये मेरा यहाँ पर जो है पीछे की जो साइड है वो मेरा जो है कंप्लीट हो चुका है। अब मुझे जो साइड वाला जो पार्ट है उसको डेकोरेट करना है, लेफ़्ट और राइट में जो साइड वाला पार्ट है उनको डेकोरेट करता है। ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है, आप देख सकते हो। एंड अब मुझे ये वाला पार्ट यूज़ को डेकोरेट करना है, तो इसके लिए मैं जो है मार्केट से एक ग्रीन कलर की कुछ इस तरीके की ये मीटर के हिसाब से मिल रही थी, कुछ दो सौ ढाई सौ रुपये में इजीली मिल जाएगी आपको। तो ये ग्रीन कलर की लीफ की साइड की बेल टाइप में आप बोल सकते हो इनको। तो ये काफ़ी बड़ी थी तो मैं ये लेके आई थी, मैं पहले ही डिसाइड करके गई थी। तो इस तरीके से मैंने इनको यूज़ किया, सेलो टेप की हेल्प से मैंने लगा के थोड़ा सा डिस्टेंस रखा, फिर दूसरा वायर लगाया, फिर थोड़ा डिस्टेंस रखा। तो थोड़ा सेलो टेप की मदद से मैंने चिपका के ये पाइप के ऊपर ईजिली स्टिक हो जाएगी सेलो टेप की हेल्प से। और ये वाला मैंने जो है दोनों वॉल लेफ़्ट और राइट वाली जो वॉल है वो इस तरीके से मैंने कवर की यहाँ पे। मैंने जो है ग्रीन कलर की इसलिए ये वायर चूज़ की because ये ग्रीन कलर की मेरे नीचे ग्रास होने वाली है और साइड में थोड़ा ग्रीनरी वाला लुक होने वाला है तो, तो दिखने में थोड़ा अच्छा लगेगा। और ट्रस्ट में ये दिखने में मुझे नहीं पता आपको कैमरे में कैसा दिख रहा है बट रियल में दिखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है ये इस टाइम पे। तो ये यहाँ पर मेरी जो साइड वाली जो वॉल है वो भी कंप्लीट हो चुकी है। तो मेरा तीन पार्ट जो है इस तरीके से कंप्लीट हो गए, बहुत ही जल्दी कंप्लीट हो गए थे, बिल्कुल भी टाइम नहीं लग रहा था। एंड इसके बाद मुझे अपने फ्रंट साइड में जो है डेकोरेशन करना था, तो ये ये वाला डेकोरेशन मेरा थोड़ा अलग था। इसके लिए मैं जो है एक कर्टेन जो है ख़रीद के लेके आई थी। तो ये मेरा एक वाइट कलर का नेट का कर्टेन है, ये डेकोरेशन पर्पज़ से ही मैं लेके आई हूँ स्पेशली। एंड इसको ये छः मीटर के हिसाब से था, हार्डली बस हंड्रेड रुपीज़ में आ गया था ये मेरा। तो मैंने इसको बीच में से कट किया और मैंने इस, इस सुई धागे की हेल्प से जो है इसको एक रफली स्टिच किया, और ताकि क्योंकि मुझे यहाँ पे इसको एक दरबार की शेप देना था, तो एक रफली स्टिच करना है, कोई ऐसा बहुत बड़ा स्टिच नहीं करना है इसको। तो इस तरीके से ये देख सकते हो आप, एक साइड का मेरा स्टिच हो गया है और दूसरी साइड का मैं अभी कर रही हूँ। थोड़ा सा जो है ये नेट का जो कपड़ा है ये अंदर जो पंडाल है अंदर की साइड फोल्ड करके हमें इस तरीके से बड़े बड़े स्टिचेस लगा के इसको एक रफली स्टिच करके रेडी कर लें। तो यहाँ पर ये मेरे दोनों कर्टेन जो है स्टिच हो गए हैं। अब बस मुझे करना क्या है, इस तरीके से इसको थोड़ा आगे की साइड से थोड़ा सा हल्का सा लूज छोड़ के और यहाँ पर साइड में जो है ये अपनी जो मेरी प्लास्टिक की पाइप थी इन पे एक धागे की हेल्प से जो है आ, मैंने इसको बांध देना है। तो ये एक दरबार की जो है शेप में, जैसे मंदिरों में हमारे होता है दरबार जो होते हैं उसकी शेप ले लेगा ये, तो दिखने में ये काफ़ी सुंदर लगने वाला है। तो ये मैंने स्टिच कर लिया है। तो ये देख सकते हो आप, ये कितना सुंदर एक दरबार सा लग रहा है। सामने जो है मैं चौके पे गणपति जी को बैठा दूंगी और ये बहुत सुंदर सा दरबार बन गया है। तो अभी डेकोरेशन कंप्लीट नहीं हुई है, इससे आगे भी जो है फ्रंट साइड में मैं एक और पार्ट है वो चलो आगे दिखाती हूँ मैं आपको। तो ये देखिए आप, अभी तक की जो डेकोरेशन की मेरी लुक है ये है। अभी एक और पार्ट इसका ऐड होने जा रहा है। तो ये जो फ्रंट साइड में जो पाइप आपको दिखाई दे रही है, इस पाइप के ऊपर मैं एक फोम का जो है एक पट्टा आता है मार्केट में, बहुत इजीली मिल जाता है।
ये देखिए, तो इस पट्टे को जो है आपको जो फ्रंट साइड में आपको जो पाइप दिख रही है उस पर धागे की हेल्प से जो है आपको अच्छा टाइट जो है बांध लेना है, अच्छा टाइट बांधना है इसको, because इसके ऊपर जो डेकोरेशन होने वाली है उसकी वजह से ये नीचे झुक सकता है, तो इसलिए आपको स्टार्टिंग में ही इसको जो है टाइट बांधना होगा। तो ये देखिए, ये इस तरीके से मैंने पट्टा अपना बांध के जो है रेडी कर लिया है। तो अब मुझे नेक्स्ट इसी के ऊपर जो है अपना डेकोरेशन करना है। तो इस पर डेकोरेशन करने के लिए मैंने ये यहाँ पर आर्टिफिशियल जो है फ्लावर मिलते हैं, बहुत ईजिली मिल जाते हैं मार्केट में, चालीस पचास रुपये डज़न के हिसाब से मिल जाते हैं। और ये आर्टिफिशियल जो है ग्रीन लीफ भी मिल जाती है सेम प्राइस में ही। तो ये मैं लेके आई थी ये, because मुझे इस टाइप का डेकोरेशन करना था इस बार। तो ये जो फ्लावर है ये बहुत आसानी से, ये जो पट्टा होता है ना ये फोम होता है, तो इसके अंदर ना बहुत ही आसानी से ये चला जाता है, इसको चिपकाने की भी ज़रूरत नहीं होती है। बट ये जो ग्रीन लीफ होती है इनको हमें चिपकाने की ज़रूरत होती है। तो जो ग्रीन लीफ है उनके मैं ग्लू की हेल्प से जो है इस तरीके से चिपका रही हूँ पहले। तो पहले हमें ऊपर की साइड और नीचे की साइड जो है ये ग्रीन लीफ जो है इनको स्टिक कर लेना है ग्लू की, जो ग्लू गन होती है उसकी हेल्प से। एंड उसके बाद ये जो फ्लावर होते हैं ये तो ईजिली जैसे लग ही जाएंगे, जैसे कि आप देख सकते हो। तो ये मैं करके पहले रेडी कर लेती हूँ, आपको इसी तरीके से करना है इसको। और चलिए मैं ये रेडी कर लेती हूँ, उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाती हूँ फाइनल लुक इसकी। तो ये देख सकते हो, ये मेरा जो फ्रंट साइड का जो पट्टा था वो रेडी हो गया है। मैंने दोनों साइड जो है लीफ लगा के ऊपर साइड और नीचे की साइड में बीच में ये फ्लावर मैं मल्टी कलर के लेके आई थी। आप चाहो तो सिर्फ एक सिंगल कलर के भी रख सकते हो, बट मल्टी कलर बहुत सुंदर लग रहा है। और अगर आप चाहो तो इसकी, अगर इस डेकोरेशन की या इस DIY की जो ब्यूटी को थोड़ा और एनहेंस करना चाहते हो आप और इसको सुंदर बनाना चाहते हो, तो ये जो पट्टा मैंने फ्रंट में लगाया है यही पट्टा आप साइड में जहाँ पे मैंने ग्रीन लीफ वाली जो वायर यूज़ की है वहाँ पर भी लगा सकते हो, तो और सुंदर लगेगा। बट मैंने जो है सामने ही रखा सिर्फ इसको, because सामने जो है दिखने में ज़्यादा सुंदर दिखता है। तो बस ये मेरा डेकोरेशन हो गया था। इसके बाद मैंने इसमें जो है लाइट्स वगैरह लगा दी। आपके पास भी जो है दिवाली की लाइट्स रखी होगी, हर घर में रखी रहती है, नहीं भी रखी रहती है तो आप ख़रीद के ले आइए, because ganpati के डेकोरेशन में लाइट्स लगाने के और भी सुंदर लगता है वो डेकोरेशन, और ganpati बप्पा भी I am sure बहुत खुश होते होंगे। और ये कुछ और हैंगिंग वाले थे मेरे पास जो कि मैंने फ्रंट में दुपट्टे पे लगा दिए। ये इस टाइप की डेकोरेशन ना इस टाइम पे मार्केट में बहुत इजीली मिल जाएगी आपको। तो ये आप देख सकते हो लाइटिंग भी यहाँ पर मेरी लग के रेडी हो गई है। और ये अंदर से कुछ इस टाइप का लुक हो रहा है। यहाँ पर ये चौकी पे मेरे ganpati आने वाले हैं। और हाँ, यहाँ चौकी के जस्ट पीछे जो बनाना लीफ हम लगाते हैं वो लीफ भी मैं लगाने वाली हूँ पूजा स्थापना के टाइम पे। और डाइनिंग टेबल पे रखने का फ़ायदा ये होता है कि अंदर था कि आप पूजा का जो कोई भी सामान है, प्रसाद है, फ्रूट्स है, दिया है, दीपक है, जो भी आप चढ़ाना चाहते हो ये आराम से स्पेस मिल जाता है यहाँ पे। तो ये देख सकते हो आप, ये मेरी डेकोरेशन यहाँ पे जो पंडाल है मेरा ganpati का वो रेडी हो चुका है। आप देख सकते हो कितना सुंदर लग रहा है, रियल में बहुत ही सुंदर लग रहा था। तो इस DIY को आप लोग भी ज़रूर ट्राई करना। ये जो मैंने जितने भी हो वॉल हैंगिंग या डेकोरेशन का जो भी सामान मैंने बताया, आप इसकी जगह कोई और भी सामान यूज़ कर सकते हो अपनी पसंद का। चारों साइड भी आप दुपट्टे यूज़ कर सकते हो, तो दिखने में बहुत ही सुंदर लगने वाला है। और मैंने जैसे बताई, ये देखिए इस पट्टे को मैं आपको दिखा देती हूँ करीब से, बहुत ही सुंदर लग रहा था ये। ये ग्रीन लीफ कुछ इस साइड इस तरीके से लग रही है। और जो अंदर की साइड से जो वाइट कलर की पाइप दिख रही थी, उनको भी मेरे पास ये येलो कलर के जो आर्टिफिशियल फ्लावर की मालाई थी वो लगा दिए मैंने, ताकि ये ना दिखे।
तो कैसा लगा आपको ये मेरा DIY? बहुत ही सिंपल सा है, बहुत ही आसान है, वो कोई हार्ड एंड फास्ट इसमें रूल नहीं है। और आप देख सकते हो मेरा जो ganpati का पंडाल रेडी हो चुका है। आप लोग भी कीजिए इस इसी तरीके से, सुंदर लग रहा है बहुत ही। अभी से ही ना एक एक्साइटमेंट का जो लेवल है वो बढ़ रहा है गणेश चतुर्थी के लिए, जब से डेकोरेशन हुआ है तब से। तो चलिए इस व्लॉग को यहीं एंड करती हूँ, मिलती हूँ मैं अगला ganpati का व्लॉग लेके आप लोगों के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।